तो हमने स्टार्ट किया था B pharmacy third semester pharmaceutical engineering में यूनिट नंबर फोर, जहां पर लास्ट लेक्चर में हमने देखा था कि फिल्ट्रेशन होता क्या है, फिल्ट्रेशन के objective, application, theory, factor influencing और फिल्टर एड और फिल्टर मीडिया। फिल्टर मीडिया क्या होता है? जो कि फिल्ट्रेशन करवाता है। और फिल्टर एड क्या होता है? फिल्टर एड वो होता है जो कि फिल्ट्रेशन में हेल्प करे। नाम से पता लग रहा फिल्टर एड। और ये फिल्ट्रेशन में हेल्प कैसे करता था? जो भी केक का फॉर्मेशन होता था ये उसे पोरस बना देता था। केक को अगर आप पोरस बना दोगे, उसमें पोर्स डेवलप कर दोगे, तो फिर फिल्टरेशन जो है आसानी से हो जाएगा। तो एक बार इसकी डेफिनेशन मैं आपको दिखा दूंगा। फिर आज का आपका लेक्चर मैं स्टार्ट कर रहा हूं जो है काफी इंपॉर्टेंट लेक्चर, जिसमें हम देखने वाले हैं principle, construction, working, uses, merits and demerits. ये सब कुछ हम देखेंगे। सबसे पहले हम देखेंगे plate and frame filter का, उसके बाद हम देखने वाले हैं filter leaf, rotatory drum filter, meta filter, cartridge filter, membrane filter और seidtz filter. ये सारे फिल्टर हम देखेंगे। ठीक है, मैं रिपीट कर देता हूं कौन कौन से फिल्टर हमें देखने हैं और इन सब इक्विपमेंट की हमें construction, working, principle, uses, merits and demerits सब कुछ देखनी है। तो मैं रिपीट कर देता हूं। सबसे पहले plate and frame filter, फिर filter leaf, rotatory drum, meta filter, cartridge filter, membrane filter, seidtz filter. ये सारे फिल्ट्रेशन हम देखने वाले हैं, सारे इक्विपमेंट हम देखने वाले हैं। सबकी हम principle, construction, working, uses, merits, demerits, मतलब एडवांटेज, डिसएडवांटेज सब कुछ देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं लेक्चर को।
अगर आपको और लेक्चर देखने हैं तो मैंने प्लेलिस्ट की लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, और अगर आपको नोट्स डाउनलोड करने हैं पीडीएफ फॉर्मेट में तो आप टेलीग्राम से जुड़िए, वहां पर मैंने आपको व्हाट्सएप के बारे में बता रखा है, व्हाट्सएप ग्रुप के बारे में। आप व्हाट्सएप ग्रुप फीचर से जुड़िए और वहां से आप नोट्स को डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलो शुरू करते हैं आज का लेक्चर।
ये डेफिनेशन आप देख लीजिए, लास्ट लेक्चर में रह गया था। फिल्टर मीडिया क्या होता है, जैसे कि मैंने आपको बताया था, फिल्टर मीडिया वो होता है जो कि लिक्विड को आने दे और सॉलिड को ऊपर ही रोक ले। ठीक है, अब जो आपका फिल्टर मीडिया होता है वो किस तरह का होना चाहिए? वो इनसेंसिटिव होना चाहिए। मान लीजिए आपने यहाँ पे फिल्टर मीडिया लगाया हुआ है और आपने यहाँ से स्लरी डाली है, तो जब भी आप स्लरी को डालोगे तो यहाँ पे क्या होता है कि ये जो फिल्टर मीडियम है, ये जो रेड कलर से मैंने लगा रखा है, दिस इज फिल्टर मीडियम, ये फिल्टर मीडियम हो सकता है स्लरी के साथ कुछ रिएक्शन शो कर ले, तो इस रिएक्शन को नहीं होने देना है। तो आपको जो फिल्टर मीडियम लेना है ना, वो इनसेंसिटिव लेना है, उसे कोई मतलब नहीं होना चाहिए, उसे बस अपना काम करना है। और उसका काम है कि लिक्विड को पास होने दे और सॉलिड को ऊपर ही रोक ले, सॉलिड पार्टिकल को ट्रैप कर ले, रिटेन कर ले और लिक्विड पार्टिकल को अलाउ कर दे निकलने के लिए। ठीक है, तो वो इनसेंसिटिव होना चाहिए। साथ ही साथ जो भी आप फिल्टर मीडियम लोगे जैसे मान लीजिए आपने फिल्टर मीडियम लिया, तो फिल्टर मीडियम जो है उसका मैकेनिकल स्ट्रेंथ अच्छा होना चाहिए, मतलब जो भी आप फिल्टर मीडियम लेते हो वो मजबूत होना चाहिए, क्योंकि जब आप स्लरी डालोगे और अगर आप स्लरी प्रेशर से डालोगे तो हो सकता है ये फिल्टर मीडियम फट जाए। तो आपको ऐसा फिल्टर मीडियम लेना है जो मैकेनिकली स्ट्रेंथ हो, मतलब उसकी सपोर्ट अच्छी हो, स्टेबल हो, फटे ना वो, चाहे आप कितना ही प्रेशर से स्लरी डालो, ठीक है। और ऐसा फिल्टर मीडियम लेंगे जो कि लिक्विड को तो पास होने दे बहुत आसानी से, ज्यादा से ज्यादा लिक्विड को वो पास करवा दे और सॉलिड पार्टिकल को आने तक ना दे। Allow the maximum passage of liquid, ठीक है। और अपोजिशन टू कोरोसिव, मतलब कोरोसिव ना हो, ठीक है, जंग वगैरह ना लगे क्योंकि लिक्विड डाल रहे हैं, तो ऐसा कुछ भी नहीं होना चाहिए उसमें। नाउ एक और टॉपिक आपके पास आता है, वो है फिल्टर एड। उससे पहले हम देख लेते हैं कि फिल्टर मीडिया के एग्जाम्पल क्या है। हमने ये तो देख लिया कि फिल्टर मीडिया का काम क्या होता है कि वो सॉलिड पार्टिकल को ऊपर रोक लेता है, लिक्विड को आने देता है। फिल्टर मीडिया जो है इनसेंसिटिव होना चाहिए, अच्छा होना चाहिए, उसकी स्ट्रेंथ जो है अच्छी होनी चाहिए, वो अलाउ करे मैक्सिमम लिक्विड को और कोरोसिव ना हो, उसमें जंग ना लगे। अब एग्जाम्पल की बात करूं कि फिल्टर मीडिया के एग्जाम्पल क्या क्या होंगे, तो वो है फिल्टर पेपर, वोवन मटेरियल जैसे कि वुल, कॉटन, एस्बेस्टोस, ये भी एक अच्छा फिल्टर है एस्बेस्टोस, और membrane फिल्टर, आपको ये याद रखना है एस्बेस्टोस एग्जाम्पल में, ठीक है। नाउ नेक्स्ट टर्म है फिल्टर एड। तो फिल्टर एड मैंने आपको इंट्रोडक्शन में भी बता दिया कि आपका जो यहाँ केक फॉर्मेशन होता है सॉलिड के डिपोजिशन के बाद, तो फिर जब आप स्लरी डालते हो तो वो स्लरी सही से पास नहीं हो पाती, तो आपको क्या करना है, आपको फिल्टर एड डालना होता है। ये फिल्टर एड क्या करता है, यहाँ पर जो केक बना है ना, इस केक को वो क्या करेगा, पो, पोरेबल बनाएगा, छेदीलाल बनाएगा, छेद इसमें बहुत सारे बना देगा। तो अगर यहाँ पे छोटे छोटे छेद बन जाएंगे कुछ इस तरह से, दिख गए आपको, तो यहाँ पर स्लरी जो है आसानी से नीचे आ जाएगी, स्लरी जो है इजीली यहाँ पर पास आउट हो जाएगी, ठीक है। So this is filter aid. Now हम स्टार्ट करने वाले हैं plate and frame filter. अब यहाँ पर आपको फिल्टर एड के कैरेक्टरिस्टिक्स दे रखे हैं वही सारे, कि फिल्टर एड जो आप लोगे वो इनर्ट होना चाहिए, वो रिकवरी उसकी आसानी से हो जाए, उसकी स्पेसिफिक ग्रेविटी कम हो। एक तो पता लगा आपने जो फिल्टर एड डाला है वही छन के नीचे आ रहा है, तो ऐसा नहीं होना चाहिए, उसकी स्पेसिफिक ग्रेविटी कम होनी चाहिए, वो रिकवरेबल होना चाहिए और वो भी इनर्ट होना चाहिए। अब फिल्टर एड के एग्जाम्पल अगर मैं देखूं तो टैल्क हो गया, चारकोल हो गया, asbestos is also a filter aid, kieselguhr, ठीक है।
Now we start principle, construction, working, uses, merits and demerits. और सबसे पहले हम देखेंगे plate and frame filter का। चलो सबसे पहले समझते हैं plate and frame filter को। तो यहाँ पर plate and frame filter मतलब एक plate होगी, एक फ्रेम होगी, और फ्रेम में रहता है इनलेट पाइप। इनलेट का मतलब है कि जहां से आप स्लरी डालोगे, जहां से आप स्लरी डालोगे वो हो गया इनलेट पाइप। तो फ्रेम में होता है इनलेट पाइप और एक plate लगी होती है आपकी, ठीक है। अभी यहाँ पे करना क्या होता है, ध्यान से सुनो। बीच में एक मीडिया होता है, एक क्लोथ होता है, और वो कपड़ा किस लिए होता है, ताकि फिल्ट्रेशन हो जाए। तो जो भी स्लरी आप डालोगे उसका फिल्ट्रेशन कौन करेगा, एक क्लोथ यहाँ पे लगा हुआ रहता है, वो क्या करेगा, फिल्ट्रेशन करेगा। तो यहाँ से अगर स्लरी आई तो यहाँ पर एक क्लोथ लगा रहता है, वो क्लोथ क्या करता है, इस स्लरी का, ये जो स्लरी आ रही है इसका फिल्ट्रेशन करके और जो भी प्योर होता है लिक्विड वो आगे भेज देता है, इससे यहाँ पर plate में आ जाता है, ठीक है। और plate में आने के बाद आप यहाँ से फिल्ट्रेट ले सकते हैं, इस तरह से आपको फिल्ट्रेट आ जाता है। तो छोटा सा ये इजी सा मैकेनिज्म है। सबसे पहले plate and frame यहाँ पे नाम क्यों रखा है इसका, क्योंकि यहाँ पर plate का भी यूज हो रहा है और फ्रेम का भी यूज हो रहा। फ्रेम में क्या करना है, आपने स्लरी को डालना है और उसके बाद वो स्लरी जाएगी फिल्टर मीडिया मतलब क्लोथ के पास, और उस क्लोथ में क्या होगा, सॉलिड पार्टिकल तो वहीं पे अटक जाएंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं ये जो है this is solid particle, ये सॉलिड पार्टिकल यहीं पर अटक चुके हैं और जो लिक्विड है वो आगे चल जाता है आपकी plate में और वहां से आपको फिल्ट्रेट मिल जाता है, ठीक है। फिल्ट्रेट का मतलब छन के आया हुआ। तो अभी इन तीनों को क्या करते हैं, साथ में कंबाइन कर देते हैं। जैसे कि अगर मैं आपको एक बात समझाऊं, जैसे कि आप मेरी बात समझना थोड़ा सही से, कि सबसे पहले जैसे ही मान लेते हैं कि ये फ्रेम को मैंने ग्रीन कलर से दिखा दिया, this is frame, okay. और मैंने जो फिल्टर मीडिया है उसको रेड कलर से दिखा दिया, और जो plate है उसको ब्लैक कलर से दिखा दिया। अब ये तीनों लाइन अलग अलग है, पर तीनों को जब मैं साथ में जोड़ दूंगा तो कुछ इस तरह से बनेगी, एक ही लाइन में वो दिख जाएगी, इस तरह से कुछ बनेगी, ठीक है। तो यहाँ पर इन तीनों को जोड़ देते हैं, ये जो फ्रेम है, plate है और ये क्लोथ है, ये तीनों आपस में जुड़े होते हैं और इस तरह से एक सिंगल ही दिखते हैं। और जब मैं इसको जूम करके देखता हूँ तो मुझे पता लगता है कि अच्छा तीन लेयर है, एक तो आपका इनलेट वाला है जो कि फ्रेम है, एक आपका क्लोथ लगा हुआ है बीच में, और एक लास्ट में आपका plate लगा हुआ है, ठीक है। अब मैंने आपको काम तो बता ही दिया, तो जब मैं इन्हें जोड़ूंगा तो कुछ इस तरह से ये जुड़ेंगे। देखो एक तरफ है स्लरी का इनलेट, मतलब यहाँ से क्या आएगी, स्लरी आएगी। स्लरी मतलब जो सॉल्यूशन हमें फिल्टर करना है वो। अब जैसे हम यहाँ पे स्लरी डालेंगे, यहाँ पर एक क्लैंपिंग प्रेशर की वजह से ये स्लरी ऊपर की तरफ जाएगी, ये जो स्लरी है ये ऊपर की तरफ जाएगी इस तरह से, दिख रहा है आपको, इस तरह से ये ऊपर जाएगी। ये जो मैं आपको हाईलाइट कर रहा हूँ this is slurry, ये स्लरी जो है ऊपर जा रही है। और ये स्लरी ऊपर क्यों जा रही है, क्योंकि यहाँ पर लग रहा है क्लैंपिंग प्रेशर, तो क्लैंपिंग प्रेशर की वजह से जो स्लरी होती है वो ऊपर की तरफ जाती है।
ठीक है। अभी ये स्लरी हमने इनलेट कहाँ पर करी, मैंने आपको बताया था कि स्लरी का इनलेट करना है आपको फ्रेम में। तो फ्रेम में आपने स्लरी को इनलेट किया और यहाँ पर क्लैंपिंग प्रेशर लगा और उस क्लैंपिंग प्रेशर की वजह से ये स्लरी जो है इस तरह से ऊपर की तरफ गई। यहाँ पर ये देखिए आप, स्लरी इनलेट करी, स्लरी इनलेट की वजह से, क्लैंपिंग प्रेशर की वजह से ये स्लरी जो है ऊपर की तरफ जा रही है। ठीक है, दिख रही है आपको ऊपर की तरफ जाते हुए। अभी यहाँ पे आपने क्या करना है, मैंने आपको बता ही रखा है कि यहाँ पर एक क्लोथ लगाया हुआ है, ये रहा क्लोथ, ठीक है, बीच में क्लोथ लगाया हुआ है। तो आपको मैंने बता दिया था कि जैसे ही आप इनलेट करोगे स्लरी को, जैसे ही आपने स्लरी डाली तो यहाँ पर ये जो क्लोथ है इससे फिल्ट्रेशन होगा, फिल्ट्रेशन होने के बाद ये जो लिक्विड है वो आगे चल जाएगा plate में। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो है क्लोथ है, यहाँ पे जो बाहर की तरफ है ना ये क्लोथ है, क्लोथ में क्या होंगे, सॉलिड पार्टिकल रुक जाएंगे, यहाँ पर सारे सॉलिड पार्टिकल रुक जाएंगे और जो भी लिक्विड प्योर होगा ना वो यहाँ पर इस तरह से प्लेट्स में आ जाएगा और प्लेट्स में आने के बाद उसे हम निकाल लेंगे। तो सिंपल सा है, देखो फ्रेम से तो आप स्लरी को डालो और उसके बाद क्लोथ से आप सॉलिड पार्टिकल को रिमूव करो और फिर जो लिक्विड बचेगा प्योर उसको plate में डाल लो, plate में आ जाएगा वो, और plate से उसे फिल्टर आउट कर लो। बड़ा सिंपल सा है। और ये जो स्लरी इनलेट की है ये ऊपर की तरफ क्यों आ रही है, क्योंकि यहाँ पे क्लैंपिंग प्रेशर हमने लगा रखा है। इजी है। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, इसको एक ही बार यूज कर सकते हैं। जैसे हमने यूज किया तो यहाँ पे क्या होगा कि सॉलिड पार्टिकल का डिपोजिशन हो जाता है यहाँ पर, इस तरह से ये सॉलिड पार्टिकल डिपोजिट हो जाते हैं। ठीक है, तो एक बार इक्विपमेंट को यूज करने के बाद हमें इसे वॉश करना पड़ता है और ये वॉशेबल है, इजीली वॉशेबल है, आराम से धुल जाता है और फिर हम इसे सेकेंड टाइम यूज कर सकते हैं। तो ये इसकी वर्किंग है, कंस्ट्रक्शन है। कंस्ट्रक्शन में आपको बोलना है कि एक फ्रेम है और एक plate है। ठीक है, जो फ्रेम है उसमें से इनलेट होता है, जो plate है उसमें से आउटलेट होता है फिल्ट्रेट का, और बीच में एक क्लोथ लगा रखा है जो कि फिल्ट्रेशन का रोल प्ले करता है। और यहाँ पर आपको डायग्राम बना के दिखा देना है और बोलना है क्लैंपिंग प्रेशर की वजह से ये स्लरी जो इनलेट करी थी ये ऊपर आ रही थी। ये सब कंस्ट्रक्शन है कि यहाँ पर एक क्लैंपिंग प्रेशर है, वो किस लिए अप्लाई किया जाता है। फिर वर्किंग कैसे है, स्लरी को जब हम इनलेट करते हैं तो क्लैंपिंग प्रेशर लगता है, क्लैंपिंग प्रेशर की वजह से ये स्लरी ऊपर की तरफ जाती है, वहां पर हमें क्लोथ लगा रखा है, उस क्लोथ की वजह से सॉलिड पार्टिकल रुक जाते हैं और लिक्विड पार्टिकल जो है अलाउ होते हैं। वो लिक्विड पार्टिकल जो है plate में आते हैं और plate में आने के बाद वहां से हम फिल्टर आउट कर लेते हैं। इस मशीन को हम धोना पड़ता है, हमें वॉश करना पड़ता है, क्योंकि इस मशीन का यूज करने के बाद यहाँ पर केक का फॉर्मेशन हो जाता है। तो हर बार जब भी हम इसे यूज करेंगे तो हम इसे वॉश भी करेंगे प्रॉपर। ये सब आपको बताना है। तो यहाँ पर आपको वॉशिंग के बारे में मैंने बता रखा है, फिल्ट्रेशन के बारे में मैंने बता रखा है, यूजेस इसके मैंने बता रखे हैं कि यहाँ पर अगर आप एस्बेस्टोस का फिल्टर यूज करो अगर इस plate एंड फ्रेम में, ध्यान से सुनना, अगर इस plate एंड फ्रेम में आप एस्बेस्टोस का फिल्टर यूज करो, हमने क्या यूज किया था, हमने क्लोथ यूज किया था। अगर इस क्लोथ की जगह मैं इस इक्विपमेंट में एस्बेस्टोस का फिल्टर यूज करूं तो क्या होगा कि मैं यहां पर बैक्टीरिया को भी हटा सकता हूं, फिल्टर कर सकता हूं, बैक्टीरिया को भी निकाल सकता हूं सॉल्यूशन से। कितना सही हो जाएगा। सिर्फ एस्बेस्टोस के फिल्टर पेपर को ऐड करने पर, जब एस्बेस्टोस फिल्टर मैं ऐड करूंगा plate एंड frame filter में, तो वहां पे मैं बैक्टीरिया को भी हटा सकता हूं। और ये यूज क्यों करते हैं हम plate एंड frame filter? क्योंकि इंसुलिन में क्या होता है, कई बार डिपोजिशन हो जाता है प्रोटीन का। इंसुलिन का जो लिक्विड होता है, जैसे मान लीजिए ये इंसुलिन का लिक्विड है, यहाँ पर ये इंसुलिन का लिक्विड है, इस इंसुलिन के लिक्विड में क्या होता है, डिपोजिशन हो जाता है प्रोटीन का। ये जो ब्लैक कलर है, ये ब्लैक कलर से मैंने आपको बताया कि प्रोटीन का जो है डिपोजिशन हो जाता है। तो इंसुलिन के लिक्विड में प्रोटीन की डिपोजिशन होने की वजह से प्रॉब्लम आती है, तो वहां पर हम plate and frame filter use करते हैं। ये plate एंड frame filter की मदद से हम उस प्रोटीन को हटा सकते हैं जो कि प्रेसिपिटेट हो चुका है हमारे इंसुलिन में। एडवांटेज आपको दे रखा है कि लार्ज फिल्टर एरिया है, काफी ज्यादा फिल्ट्रेशन हो जाएगा, कंस्ट्रक्शन इसकी सिंपल है, कई तरह के मटेरियल्स हम यहाँ पे यूज कर सकते हैं फिल्टर करने के लिए, और इसकी वॉशिंग भी आसानी से हो जाती है और केक भी आसानी से हट जाता है। डिसएडवांटेज की बात करूं तो एक्सपेंसिव है, खर्चा बहुत है, खर्चा बहुत है, एक्सपेंसिव है, परेशान हो जाओ, उदास हो जाओ, खर्चा बहुत है, ठीक है, डिसएडवांटेज है। साथ ही साथ ये बेच फिल्टर है। बेच फिल्टर का मतलब होता है एक बार हमने मशीन यूज करी, फिर हमें इसे वॉश करना पड़ेगा पानी से, फिर वापस हम मशीन यूज करेंगे, मतलब एक एक बार करना पड़ेगा, तो वो बेच प्रोसेस होती है। एक होती है कंटिन्यूअस प्रोसेस। कंटिन्यूअस का मतलब होता है जो लगातार चलती जाए, एक बार हमने काम कर दिया तो वो लगातार चलती जाए, उसे वॉश करने की जरूरत ना पड़े, बहुत बाद में पड़े, कंटिन्यूअस प्रोसेस नहीं है। तो ये जो plate एंड frame filter है ना, ये बेच प्रोसेस है, और बेच प्रोसेस है तो हमें दिक्कत आती है क्योंकि एक बार कर लिया, फिर उसे धो, फिर उसे दोबारा करो। हालांकि वॉशेबल इजी है, बट धोना तो हमें ही है ना, तो ये एक डिसएडवांटेज है। Now next is filter leaf. अब फिल्टर लीफ को क्या करना है, जैसे ये सिंपल सी फिल्टर लीफ है, ठीक है, इसे आपने सॉल्यूशन में डिप करना है। जब ये सॉल्यूशन में आप डिप करोगे तो सॉल्यूशन में क्या है, कुछ सॉलिड पार्टिकल भी है, ये जो ग्रीन कलर से मैंने दिखा दिया है ये सॉलिड पार्टिकल है। अब ये सॉलिड पार्टिकल यहीं ट्रैप हो जाते हैं, ये जो आपको दिख रहे हैं ना, ये सॉलिड पार्टिकल यहीं ट्रैप हो चुके हैं, हो गए। तो ये सॉलिड पार्टिकल यहीं ट्रैप हो जाते हैं और जो लिक्विड होता है वो लिक्विड अंदर आ जाता है यहाँ पर, ठीक है। तो ये तो एक मैंने नॉर्मल आपको बता दिया कि जब आपको फिल्टर लीफ है, वो फिल्टर लीफ को जब आप सॉल्यूशन में डालोगे तो जो सॉलिड पार्टिकल है वो आप देख सकते हैं इस तरह से केक बना लेते हैं सॉलिड पार्टिकल, बाहरी लेयर्स पे फिल्टर केक का फॉर्मेशन हो जाता है।
और ये फिल्टर क्लोथ की मदद से छन छन कर ये लिक्विड जो है अंदर चल जाता है और ये लिक्विड जो है आप ऊपर से यहाँ से रिलीज आउट कर सकते हो, ठीक है। तो ये फिल्टर लीफ ड्यूरिंग फिल्ट्रेशन का मैंने बताया और ये नॉर्मल डायग्राम बताया। ये नॉर्मल डायग्राम है फिल्टर लीफ का। देखो ध्यान से सुनना, ये आपका सॉल्यूशन है, इसमें सॉलिड पार्टिकल है, तो वो सॉलिड पार्टिकल तो बाहर ही रह गए और जो लिक्विड था वो अंदर चला गया और ये लिक्विड जो है ऊपर आ जाएगा with the help of suction. Suction pressure यहाँ पे लगता है तो विद हेल्प ऑफ सक्शन ये लिक्विड ऊपर आ जाता है और फिल्ट्रेट हमें मिल जाता है। फिल्ट्रेट हम क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि सॉलिड पार्टिकल तो बाहर ही हमने रख दिया और जो सॉलिड पार्टिकल डिपॉजिट हो जाता है उसे हम फिल्टर केक बोलते हैं। तो यहाँ पर आपको दो कंडीशन बता रखी है, एक कंडीशन वो जिसमें फिल्टर लीफ आपको नॉर्मल दिखा रखा है और एक कंडीशन वो जहां पर आपको फिल्टर लीफ को फिल्ट्रेशन के दौरान दिखा रखा है। तो इसकी कंस्ट्रक्शन में आपको बताना है कि यहाँ पर एक फिल्टर, देखो क्या क्या बताओगे, यहाँ पर एक ड्रेनेज स्क्रीन है, यहाँ पर एक फिल्टर क्लोथ है, यहाँ पर केक का फॉर्मेशन हो जाता है, यहाँ से हम स्लरी को इनलेट करते हैं और यहाँ पर एक सक्शन प्रेशर हम अप्लाई करते हैं, सक्शन प्रेशर ये रहा, ठीक है। तो ये सब कंस्ट्रक्शन बताना, फिर बताना काम कैसे करता है। सबसे पहले हमें फिल्टर लीफ को स्लरी में डालना होता है, फिर वहां पे सक्शन प्रेशर स्टार्ट करना होता है, फिर जो स्लरी है वो पास आउट करती है क्लोथ को, क्लोथ को पास आउट करने पे क्या होता है, सॉलिड पार्टिकल बाहर रह जाते हैं, लिक्विड अंदर चला जाता है, वो सॉलिड पार्टिकल केक का फॉर्मेशन कर लेते हैं और वो जो गया है लिक्विड अंदर वो लिक्विड ड्रेनेज कैनाल के थ्रू होते हुए ऊपर सक्शन के वजह से ऊपर जाएगा और ऊपर से आपको आपका फिल्ट्रेट मिल जाएगा। ये फिल्ट्रेट आपको आपका मिल गया, ठीक है। चलिए अभी नेक्स्ट हम देखेंगे इसकी वर्किंग वगैरह मैंने आपको बता दी है। एडवांटेज देखिए, एडवांटेज क्या है इसके, simplest form of batch filter. Batch filter है ये, क्योंकि एक बार अगर आपने लीफ यूज कर ली तो वहां पे भी केक फॉर्मेशन होगा और केक फॉर्मेशन होगा तो आपको लीफ को सही से साफ करना पड़ेगा डबल यूज करने से पहले। दूसरा, हाईली एफिशिएंट इन वॉशिंग, आराम से धुल जाएगा, ठीक है। डिसएडवांटेज की बात करें, life of filter cloth is comparatively short. अब ये जो आपने फिल्टर लीफ यूज ली है ना, ये फिल्टर लीफ ये ज्यादा टाइम तक नहीं चलती। अगर मैं कंपेयर करूं इसे फिल्टर क्लोथ से, तो जो फिल्टर क्लोथ होता है ना वो अच्छा चलता है as compare to filter leaf. तो फिल्टर क्लोथ जो होता है ना वो ज्यादा लंबे टाइम तक चलता है as compare to this leaf. तो फिल्टर लीफ जो है वो कम चलता है और फिल्टर क्लोथ जो है वो ज्यादा चलता है। और नेक्स्ट है आपका अनसुटेबल फॉर हाई थ्रूपुट्स। अब यहाँ पे थ्रू आउटपुट्स का मतलब क्या है कि जैसे पार्टिकल साइज अगर ज्यादा होगी तो ये अनसुटेबल हो जाता है उस टाइम पे। अगर पार्टिकल साइज ज्यादा होगी तो फिल्टर लीफ को खतरा है फटने से, फट भी सकता है वो, ठीक है। Now next is rotating drum filter. अब रोटेटिंग ड्रम फिल्टर क्या होता है वो ध्यान से सुनिए। यहाँ पर इसका मैं आपको सबसे पहले कंस्ट्रक्शन बताता हूँ। कुछ इस तरह से दिखता है आपका रोटेटिंग ड्रम, ठीक है।
अब इस ड्रम को आपने क्या करना होता है, स्लरी में डालना होता है। तो यहाँ पर आपको दे रखी है ये स्लरी, यहाँ पर ये देखिएगा आप, ये स्लरी आपको दे रखी है, ये स्लरी, और इन स्लरी में आपको छोटे छोटे सॉलिड पार्टिकल्स दिखा रखे हैं, ये आपको सॉलिड पार्टिकल दिखा रखे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर डाली हुई है स्लरी और स्लरी में आपको सॉलिड पार्टिकल दिखा रखे हैं। अब जैसे ही ये ड्रम रोटेट करता है, ये इस तरह से रोटेट करता है, इस डायरेक्शन में रोटेट करता है। तो ये जैसे ही ड्रम रोटेट करता है तो सबसे पहला जोन जो आता है वो आता है पिकअप जोन। पिकअप जोन का मतलब होता है यहाँ से स्लरी को उठाया गया है, स्लरी को यहाँ से पिक किया गया है, this is pickup zone. Now next आता है आपका ड्रेनिंग जोन। सबसे पहले आता है पिकअप जोन, दूसरा आता है ड्रेनिंग जोन। ड्रेनिंग जोन में क्या होता है, ध्यान से सुनिएगा। जैसे ही आपने स्लरी को उठाया तो यहां पर क्या होता है, लिक्विड तो अंदर चल जाता है, ठीक है, लिक्विड जो होता है वो अंदर चल जाता है इस तरह से, और जो सॉलिड पार्टिकल होते हैं वो इस तरह से बाहर रह जाते हैं, ठीक है। वो किस स्टेप में होता है, ड्रेनिंग जोन में होता है। ड्रेनिंग जोन में क्या होता है कि लिक्विड तो अंदर चला जाता है और जो सॉलिड पार्टिकल है वो बाहर रह जाते हैं। तो सबसे पहला जोन होता है पिकअप जोन, जहां से आपने स्लरी को उठाना होता है। ये ड्रम जो है इस तरह रोटेट करता है इस डायरेक्शन में, और ये क्या करता है, स्लरी को लेता है, पिकअप करता है। फिर ड्रेनिंग का मतलब होता है कि लिक्विड तो अंदर चला गया और सॉलिड जो है बाहर रुक गया। और अगर सॉलिड बाहर रुक जाता है, सॉलिड बाहर जम जाता है, तो उसको हम कहते हैं केक का फॉर्मेशन होना। तो जैसे ही ड्रम रोटेट करता है, सबसे पहले वो स्लरी को पिक करता है, फिर ड्रेनिंग करता है। ड्रेनिंग का मतलब लिक्विड को अंदर जान देता है, सॉलिड को बाहर रोक देता है। उसके बाद वहां पर केक का फॉर्मेशन हो जाता है, क्योंकि अगर सॉलिड बाहर रुकेगा तो केक तो बनेगा, और केक बनेगा तो हम उसकी वॉशिंग करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं हम इस पे पानी डाल रहे हैं, वॉशिंग कर रहे हैं, और जैसे ही वॉशिंग करा उसके अगला जो जोन होता है वो होता है dewatering zone. Dewatering zone का मतलब क्या होता है, ये एक ऐसा जोन होता है जहां पर हम पानी को सुखा देते हैं। तो आप बोलोगे सर डाल ही क्यों रहे हो, डाल इसलिए रहे हैं क्योंकि उसमें कोई इंप्योरिटी हो तो वो हट जाए, ठीक है। उसके बाद डी वाटरिंग जोन में क्या होता है, पानी को सुखा देते हैं, और सुखाने के बाद अब जो केक है वो बिना पानी का रह जाता है। ये इस तरह से मैंने आपको केक दिखाया, ये जो केक है ये अब बिना पानी का रह चुका है। तो इस केक को क्या करेंगे हम, नाइफ से, डॉक्टर नाइफ से कट कर देंगे, और जब ये कट करेंगे तो सॉलिड पार्टिकल अलग और लिक्विड तो पहले ही अंदर जा चुका है, और जो लिक्विड अंदर जाएगा वो बीच में सेंट्रल डक्ट होती है वहां पे चल जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको कई सारी चीजें देखने को मिल रही है, ड्राइंग देखने को मिल रही है। ड्राइंग, ये देखो डी वाटरिंग जोन, इसको मैं ड्राइंग बोलूंगा क्योंकि यहाँ पर हम पानी को हटा रहे हैं और केक को सुखा रहे हैं। फिल्टर केक बन रहा है, ड्राइंग हो रही है, कंप्रेशन हो रहा है, कई सारी चीजें आपको यहाँ पे देखने को मिल रही है। तो यहाँ पर सबसे पहले पिकअप जोन है, ड्रेनिंग जोन है, फिर केक फॉर्मेशन होता है, फिर उसको वॉश करना होता है, वॉश करने के बाद डी वाटरिंग जोन होता है, उसके बाद आपका फाइनली वो जो केक है जो हार्ड बन चुका है उसको आप नाइफ से कट कर सकते हो, ठीक है।
ये है आपका रोटेटिंग ड्रम और ये काफी धीरे धीरे रोटेट करता है, काफी धीरे धीरे इसकी रोटेशन होती है। चलिए नेक्स्ट है आपका meta फिल्टर या फिर एच फिल्टर यहाँ पे लिखा हुआ है। तो चलिए देखते हैं इसको। अभी आपको देखिए ये जो है आपका फिल्टर है। अब ये काम कैसे करता है, यहाँ पर नीचे कंस्ट्रक्शन की अगर मैं बात करूँ तो एक एंड कैप लगी हुई है, एक ऊपर आउटलेट लगा हुआ है। मतलब एक बात तो पक्की है कि जो लिक्विड है वो नीचे से ऊपर आ रहा है क्योंकि ऊपर जो है आउटलेट है, तो ये लिक्विड इस तरह से ऊपर आ रहा है क्योंकि ऊपर आउटलेट है तो लिक्विड ऊपर ही तो निकलेगा। तो यहाँ पर क्या क्या हो रहा है देखो, यहाँ पर आपने फिल्टर रिंग्स लगाई हुई है और इन रिंग्स के बीच में जो स्पेस होता है वो होता है पॉइंट टू एम एम का। यहाँ पर ये जो रिंग्स लग रही है इस तरह से, और इन रिंग के बीच में जो स्पेस होता है वो कितना होता है, पॉइंट टू एम एम का डिफरेंस होता है, स्पेस होता है। तो उसी स्पेस में क्या होता है, जब हम यहाँ से, यहाँ से जब हम हमारे सॉल्यूशन को ऊपर डालेंगे तो इन स्पेस में क्या होता है, जो सॉलिड पार्टिकल होते हैं वो रुक जाते हैं। सॉलिड पार्टिकल यहाँ फंस जाते हैं और जो लिक्विड होता है वो ऊपर चला जाता है। तो यहाँ पर जो ये जो स्पेस है वहां पर सॉलिड पार्टिकल फंस जाते हैं और लिक्विड जो है ऊपर चला जाता है, ठीक है। और यहाँ पर हम स्लरी को, जो भी हमारा लिक्विड है जिसको हमें फिल्टर करना है उसे हम स्लरी कहते हैं, तो स्लरी को यहाँ पर हम प्रेशर से अप्लाई करेंगे। देखो स्लरी को हम एंटर करेंगे वाया प्रेशर, तभी तो ये ऊपर जाएगा। और ऊपर जाते टाइम क्या होता है कि जो यहाँ पे रिंग्स लगी होती है उन रिंग के बीच में स्पेस होता है, वो स्पेस पॉइंट टू एम एम होता है। और इन स्पेस में ही क्या होता है, जो सॉलिड पार्टिकल होते हैं वो इस तरह से ट्रैप हो जाते हैं। जैसे सॉलिड पार्टिकल जो कि ट्रैप हो चुके हैं, और अगर सॉलिड पार्टिकल ट्रैप हो जाएंगे तो बचा हुआ लिक्विड सीधा ऊपर चला जाएगा और ऊपर जाने के बाद यहाँ से आउटलेट आपको मिल जाएगी। यहाँ पर आपको एक स्प्लिट, स्प्लिट पिन देखने को मिलेगी। स्प्लिट पिन का मतलब है कि आप यहाँ से इसको खोलकर हटा भी सकते हो। So this is your H या फिर meta फिल्टर, ठीक है। सब कुछ आपको मैंने बता रखा है, समझाने का काम मेरा है, मैंने आपको पूरा समझा दिया है। एडवांटेज भी है, एक्सट्रीम वर्सेटाइल है, मतलब इसके कई तरह के यूज है। वर्सेटाइल मतलब इसके काफी सारे यूज है। एक्सट्रीम वर्सेटाइल फिल्टर है ये। लो एट कॉस्ट, कॉस्ट भी इसकी कम है। तो ये एडवांटेज डिसएडवांटेज आपको पढ़ने हैं। It is used under high pressure, इसे हाई प्रेशर पे भी आप यूज कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लिक्विड अगर आप, आ, हाई प्रेशर से डालोगे तो भी फिल्टर को कोई दिक्कत नहीं होगी, इसको आप हाई प्रेशर पे भी यूज कर सकते हो। जो भी आपका आप स्लरी डालोगे अगर वो हाई प्रेशर से भी डालोगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है।
ओके, नाउ नेक्स्ट आपको दे रखा है, नेक्स्ट है आपका cartridge filter, cartridge, cartridge filter. Okay, चलिए देखते हैं इसको। काफी सिंपल है। देखो पहले मैं आपको नॉर्मल वाला समझाता हूँ। cartridge फिल्टर में होता क्या है। यहाँ से आप स्लरी को डाल रहे हो, this is slurry inlet. Slurry अंदर आया, इस पाइप से ये स्लरी अंदर आ गया। अब स्लरी अंदर आने के बाद क्या हुआ, स्लरी में क्या होता है, स्लरी में सॉलिड पार्टिकल भी है और लिक्विड भी है, और हमें क्या करना है, सॉलिड को हटाना है। तो सॉलिड को रोकने के लिए यहाँ पर हमने cartridge फिल्टर लगा हुए हैं। This is cartridge filter. ये cartridge फिल्टर हमने क्यों लगाया हुआ है, ताकि हम सॉलिड को रोक सकें। ओके, तो सॉलिड को रोकने के लिए यहाँ पर cartridge फिल्टर है। तो सबसे पहले हमने क्या करा, स्लरी को इनलेट किया। तो जैसे ही स्लरी अंदर आई, अब ये जो स्लरी है, इस स्लरी में कुछ सॉलिड पार्टिकल भी हैं। इस तरह से मैं आपको दिखाता हूँ, ब्लैक कलर से ये सॉलिड पार्टिकल भी है। तो ये सॉलिड पार्टिकल जो है यहीं पर केक फॉर्मेशन कर लेंगे, क्योंकि ये जो लगा रखा है ना मैंने मोमबत्ती जैसा, ये मोमबत्ती नहीं है, ये cartridge फिल्टर है। और यहाँ पर क्या होगा, अगर ये फिल्टर है तो सॉलिड पार्टिकल को बाहर ही रोक लेगा। तो यहाँ पर इस तरह से सॉलिड पार्टिकल जो है बाहर ही डिपॉजिट हो जाते हैं, और जो लिक्विड होता है वो अंदर आ जाता है। Liquid are allow and solid particle retain on the surface of cartridge filter. और लिक्विड जैसे ही अंदर आया, इसको आप फिल्टर आउट कर लो, बाहर निकल गया है, फिल्ट्रेट मिल गया आपको, फिल्ट्रेट का आउटलेट है ये। तो स्लरी डालो और cartridge फिल्टर क्या करेगा कि सॉलिड को रोक लेगा और लिक्विड को अंदर आन देगा, और फिर आप फिल्ट्रेट जो बनता है, जो लिक्विड है बिना सॉलिड के, उसको आप बाहर निकाल सकते हो बड़ी आसानी से। ठीक है, तो ये काफी सिंपल मैकेनिज्म है। अभी आपको यहाँ पे दे रखा है cartridge फिल्टर। तो ये cartridge फिल्टर मैंने आपको बता दिया सिंपल कि सॉलिड पार्टिकल को रोक लेगा, लिक्विड को जाने देगा। पर ये cartridge फिल्टर को जब मैं जूम करके देखूँगा, अच्छे से मैं देखूँगा, तो मुझे पता लगेगा कि यहाँ पे कई सारी लेयर्स मुझे देखने को मिलती है। सबसे बाहर की जो लेयर होती है वो होती है पॉलीप्रोपाइलीन प्रोटेक्टिव लेयर, सबसे बाहर की जो लेयर होती है। उसके बाद इसकी लेयर होती है प्री फिल्टर, उसके बाद इसमें लगा होता है membrane फिल्टर, और उसके बाद होता है अंदर ही अंदर इनर सपोर्ट कोर, और नीचे यहाँ पर एंड कैप वगैरह है। तो इतनी लेयर है। जब मैं cartridge फिल्टर को जूम करके देखूँगा तो मैंने देखी, अरे यार यहाँ पे तो चार चार लेयर है। सबसे पहले है पॉलीप्रोपाइलीन प्रोटेक्टिव लेयर, तो सॉलिड पार्टिकल कुछ यहाँ रुक जाएँगे। दूसरी लेयर है प्री फिल्टर, कुछ यहाँ रुक जाएँगे। तीसरी है membrane फिल्टर, ज्यादातर यहाँ रुक जाएँगे। और फाइनली इनर सपोर्ट कोर, तो यहाँ पर इस तरह से पार्टिकल रुकते जा रहे हैं, और जो फाइनली लिक्विड है ना वो आराम से अंदर आएगा और इस तरह से फिल्टर आउट हो जाएगा। तो आपको यहाँ पे ये बात ध्यान रखना है कि जो cartridge फिल्टर है उसमें चार लेयर्स आपको देखने को मिलेगी, polypropylene protective layer, pre filter, membrane filter और इनर सपोर्ट कोर। ठीक है, तो ये था आपका cartridge फिल्टर। नाउ नेक्स्ट हम देखेंगे membrane फिल्टर। अब membrane फिल्टर तो हम शुरू से देख रहे हैं, देखते आ रहे हैं। ठीक है, Membrane filter को देखने से पहले एक बात और आप याद रखना, जो भी आप cartridge फिल्टर यहाँ पे यूज ले रहे हो, इस फिल्टर को आपको बार बार चेंज करना होगा। ये डिस्पोजेबल है, यहाँ पर आपको बार बार इसको चेंज करना होगा और ये आपके लिए सबसे बड़ी प्रॉब्लम है। तो सबसे बड़ा डिसएडवांटेज यही होता है कि ये एक्सपेंसिव है और आपको बार बार चेंज करना होता है क्योंकि ये एक डिस्पोजल एलिमेंट है ये। पर काम अच्छा करके देगा क्योंकि चार चार लेयर है, पर ये डिस्पोजल है और इसको बार बार चेंज करना पड़ेगा और ये एक्सपेंसिव है, महँगा भी है, तो हमें खर्चा बहुत होता है और ये इसका डिसएडवांटेज है, ड्रॉबैक है, डीमेरिट्स है। Now next is membrane filter. Membrane filter जो है वही छन्नी की तरह काम करेगा, मैंने आपको फिल्ट्रेशन में बता दिया था। देखो ये membrane फिल्टर है, जब मैं इस पर स्लरी डालूँगा तो सॉलिड पार्टिकल ऊपर रह जाते हैं, ये जो आपको दिख रहे हैं दिस इज सॉलिड पार्टिकल, और जो लिक्विड है वो बह के नीचे आएगा और ये लिक्विड आपको मिल गया या फिर फिल्ट्रेट आपको मिल गया, बस सिंपल। तो ये membrane फिल्टर तो काफी सिंपल है, ठीक है। यहाँ पर आपको थिकनेस दे रखी है, जो आपने यहाँ पर ये membrane फिल्टर लगाया हुआ है ना, इसकी थिकनेस होती है 50 टू 150 माइक्रो, ठीक है, म्यू होती है, और इसकी साइज होती है 60 सेंटीमीटर स्क्वायर। तो ये वैल्यू आपको ध्यान रखनी है। और ये जो आपने फिल्टर लगाया हुआ है membrane फिल्टर, इसमें बहुत सारे पोर्स होते हैं। जैसे ये फिल्टर है तो इसमें छोटे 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 पोर्स होते हैं और 400 टू 500 मिलियंस पोर्स होते हैं पर सेंटीमीटर स्क्वायर। अब आप सोच लो कितने पोरेबल है वो, कितना पोरेबल है, कितने उसमें छोटे छोटे पोर्स होते हैं, 400 टू 500 मिलियन पर सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। तो यहाँ पर आपको ये सब देखना है और ये आपको एडवांटेज लिखे हुए हैं कि ये रैपिड है, क्रॉस कंटामिनेशन प्रिवेंट हो जाता है, ठीक है, काफ़ी इजी है, नॉर्मल सा है। जब हमने इतने बड़े बड़े देख लिए तो ये तो कुछ भी नहीं है। नाउ लास्ट है आपका seidtz फिल्टर। अब seidtz फिल्टर में कुछ भी नहीं है, यहाँ पर आपने एस्बेस्टोस का फिल्टर लेना है, स्लरी डालनी है, स्लरी डालने के बाद क्या होगा, सॉलिड पार्टिकल रह जाएँगे, लिक्विड नीचे आ जाएगा, ठीक है। वही सब बातें हैं, एडवांटेज डिसएडवांटेज आपको दे रखे हैं। एडवांटेज यही है कि आसानी से यूज कर सकते हैं और यूजफुल फॉर विस्कस सॉल्यूशन। जो सॉल्यूशन विस्कस होते हैं जिनका फिल्ट्रेशन करना मुश्किल होता है, आप इस मेथड से उसे कर सकते हो। ये जो seidtz फिल्टर है ना, इसकी मदद से आप विस्कस सॉल्यूशन का भी फिल्ट्रेशन कर सकते हो। डिसएडवांटेज ये है कि ये फ्रेजाइल है, ब्रेकेबल है। To avoid residue of previous filtration a new pad must be use for each filtration. और एक और दिक्कत है कि आपको हर बार नया नया एस्बेस्टोस का पैड यूज करना पड़ेगा।
क्योंकि हर प्रोसेस के लिए अलग अलग एस्बेस्टोस का पैड यूज करना पड़ेगा अगर आपको कोई भी इम्प्योरिटी नहीं चाहिए तो। तो इम्प्योरिटी से बचने के लिए बार बार आपको नया नया एस्बेस्टोस का फिल्टर पैड यूज करना पड़ेगा, जो कि आपके लिए काफी एक्सपेंसिव हो जाएगा। तो ये एक डिसएडवांटेज हो गया। तो एक तो डेलिकेट है और दूसरा डिसएडवांटेज है कि यहाँ पर आपको बार बार यूज करना पड़ेगा एक नया एस्बेस्टोस का फिल्टर पैड। वर्किंग वही है कि स्लरी डालो और वो जो सॉलिड पार्टिकल है वो डिपॉजिट हो जाएंगे, ठीक है, और जो लिक्विड है वो नीचे आ जाएगा। और यहाँ पर अगर एस्बेस्टोस ऐड किया हुआ है तो एस्बेस्टोस का मैंने आपको बताया था plate and frame filter में कि जब आप एस्बेस्टोस यूज करते हो तो आप बैक्टीरिया को भी रिटेन कर सकते हो। यहाँ पर बैक्टीरिया डिपोजिशन हो जाएगा, बैक्टीरिया भी फिल्टर हो जाएंगे। अगर आपके सॉल्यूशन में कोई बैक्टीरिया वगैरह है तो वो सब भी आप फिल्टर कर सकते हो with the help of asbestos filter pad. पर प्रॉब्लम यही है कि यहाँ पर बार बार आपको नया नया लगाना पड़ेगा क्योंकि बैक्टीरिया का मामला है, और अगर आप बार बार नया लगाओगे तो फिर दिक्कत है, वो डिसएडवांटेज है, खर्चा बहुत है। तो ये था आपका फिल्ट्रेशन। अब नेक्स्ट लेक्चर में हम सेंट्रीफ्यूगेशन स्टार्ट करेंगे, ठीक है। फिल्ट्रेशन हमने कंप्लीट कर लिया, अब हम सेंट्रीफ्यूगेशन की तरफ मूव करेंगे। तो अगर आपको और लेक्चर देखने हैं तो आपको प्लेलिस्ट की लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, यहाँ पर भी शो हो रही होगी। और subscribe for more and Telegram से जरूर जुड़ जाना क्योंकि टेलीग्राम पे आपको सारी अपडेट मिलती है। Have a nice day, thank you.